हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं आज के दिन की जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ रही है उसके बारे में। फिर हम यहाँ पे बात करेंगे IDFC first bank के बारे में, जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही है, जो भी अपडेट्स हैं, न्यूज़ है, वो सारी चीज़ें हम इसी वीडियो के अंदर कवर करेंगे और देखेंगे कि शेयर यहाँ से किस डायरेक्शन में जाते हुए नज़र आ रहा है और क्या ये एक पोजीशन सही है जिसमें हम बाइंग कर सकते हैं या फिर अभी हमें ख़रीदारी करने से बचना चाहिए, और अगर हमारे पास लोएस्ट प्राइस के शेयर्स ऑलरेडी पोर्टफोलियो में है तो क्या ये एक सही टाइम है जिस पर प्रॉफिट बुकिंग की जानी चाहिए। साथ के साथ कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में भी बात करेंगे जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए, आपको सारी चीज़ अच्छे से समझ में आ जाएगी। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले न्यूज़ सेगमेंट को स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ निकल के आ रही है, डीएलएफ जो है वो बहुत ही जल्दी एक कॉमर्शियल प्रोजेक्ट गुरुग्राम में लॉन्च करने वाला है और रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट पंचकुला हरियाणा में करने वाला है। दूसरी न्यूज़ निकल के आती है कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स को सिक्स सेवेंटी एट करोड़ का जो ऑर्डर है वो मिला है, काफ़ी बड़ा ऑर्डर मिला है। इंडसइंड बैंक ने ई स्वर्णा इंडिया की पहली corporate credit card on RuPay network launch कर दिया है, इसका फ़ायदा बैंक को मिल सकता है। जेएसडब्ल्यू एनर्जी कमीशन ने अपना, अगर आप देखोगे तो फर्स्ट फेज 51 मेगावाट का जो विंड प्रोजेक्ट कैपेसिटी है वो कमीशन कर दिया है। फिर अगर हम यहाँ पे बात करें वेदांता की जो सब्सिडरी है भारत एल्यूमिनियम कंपनी, जिसको आप बालको के नाम से भी जानते हो, उसको अगर आप देखोगे तो जो जीएसटी डिमांड आई है लगभग आठ सौ सैंतालीस मिलियन रुपीस की, और ये आपको जॉइंट ऑफिस कमिश्नर्स के ऑफिस से देखने को मिली है। अगली न्यूज़ निकल के आती है, इन्फोसिस ने अनाउंस किया है कि उनकी जो कंपनी है उन्होंने लगभग 1.5 बिलियन डॉलर का जो एग्रीमेंट है वो टर्मिनेट कर दिया है। और ये जो ऑर्डर था वो अगर आप देखोगे तो अनडिस्क्लोज्ड ग्लोबल कंपनी, यानी कि उस कंपनी का नाम जो है वो डिस्क्लोज नहीं किया गया था, लेकिन अब वो ऑलरेडी कैंसिल कर दिया है, टर्मिनेट कर दिया है। फिर अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगली न्यूज़ है अंबुजा सीमेंट की, इनको अप्रूवल मिल गया है एनवायरनमेंट मिनिस्ट्रीज़ की तरफ से, सो डैट वो अब यहाँ से जो 3 मिलियन टन का माइन है वो अब यहाँ पे स्टार्ट कर सके।
फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो Bharti Airtel OneWeb is aiming at three segment in broadband satellite broadcasting all in the B to B space, यानी कि इस पर्टिकुलर सिनेरियो में आपको अब इनकी जो ब्रॉड ब्रॉडकास्टिंग है वो और ज़्यादा इम्प्रूव होते हुए नज़र आने वाली है। आ, फिर अगर हम यहाँ पे बात करें तो अगली न्यूज़ निकल के आती है टाटा स्टील की तरफ से। इक्विटी शेयर शेयर होल्डर्स जो है वो यहाँ पे जो अमलगमेशन होने वाला है उसको अप्रूवल दे दिया है और इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी जो टाटा स्टील की वीडियो में उसमें अच्छे से बात कर चुके हैं, तो वहाँ पे आप डिटेल में देख लेना। फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे गोदरेज प्रॉपर्टीज़ लगभग 600 घर जो है वो बेच रही है, जिसका अगर आप प्राइस देखो तो लगभग 2600 करोड़ निकल के आता है। आइनॉक्स विंड बैक को यहाँ पे करीबन 279 मेगावाट का ऑर्डर मिला है सी एंड आई प्लेयर से। ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी जो कि मैंने आपके सामने रख दी। अब बात कर लेते हैं IDFC first bank के बारे में। तो आज यहाँ पे शेयर के अंदर एक माइनर सी तेजी देखने को मिली, या फिर आप बोल सकते हैं एक टाइप से एट पार की ही सिचुएशन है। शेयर अभी भी सौ रुपये से काफ़ी दूर नज़र आ रहा है, 88.60 पर क्लोजिंग है और 89 का इसने आज के दिन हाई भी बनाया, यानी कि कोई बहुत बड़ी फ्लक्चुएशन आज इस शेयर के अंदर हमें देखने को नहीं मिली है। लेकिन अगर हम इसके वॉल्यूम वगैरह के बारे में बात करें तो वो आपके सामने मैंने डेटा रख दिया है। इसमें सबसे अच्छी बात जो है वो ये है कि यहाँ पर डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा शानदार है। मोस्टली तो आप देख पा रहे होगे 40 से ऊपर ही नज़र आ रही है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन आने वाले टाइम के लिए भी इंडिकेट करते हुए नज़र आ रही है। अब एक एक करके न्यूज़ पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि top ten private sector bank जिसका नेट एनपीए सबसे कम है अगर हम बात करते हैं 30 सितंबर तक की, तो इसमें अगर आप देखोगे तो ये जो लिस्ट है इस लिस्ट में आपको सबसे लास्ट में एक बैंक नज़र आ रही है, वो है IDFC first bank, यानी कि टॉप टेन बैंक की लिस्ट में अब इसने अपना नाम जो है वो अर्न कर लिया है। तो ये एक बहुत अच्छी बात निकल के आती है। पहले नंबर पे सीएसबी है और दूसरे नंबर पे एचडीएफसी है। यहाँ पे नेट एनपीए की बात करी जा रही है। अब बात करते हैं यहाँ पे अगली चीज़ों के बारे में, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि कंपनी की तरफ से अनाउंसमेंट किया है कि जो इनकी E S O S scheme होती है, यानी कि एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन प्लान जो होता है, जिसमें जो इनके एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको एक्स्ट्रा शेयर्स जो है इश्यू करे जाते हैं, तो वो इश्यू कर दिए गए हैं। और लगभग यहाँ पे आप देख पा रहे होगे fifty two lakh seventy two thousand two seventy four equity shares each of the face value rupees ten each, यानी कि आप यहाँ पर देख पा रहे होगे एक बड़े अमाउंट में इन्होंने एडिशनल शेयर्स अप्रूव कर दिए हैं।
जिसकी वैल्यू आप यहाँ पे देख पा रहे होगे नीचे देखने को मिल रही है। तो ये एक अच्छी बात है कि कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ के लिए भी काफ़ी हद तक सोचते हुए नजर आ रही है और उनको एडिशनल शेयर्स भी जनरेट करके दे रही है। फिर अगला नोटिस जो है वो IDFC first bank ने ये दिया है कि उनको आरबीआई की तरफ से नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट मिल चुका है और ये मर्जर के लिए है, यानी कि अब आरबीआई की तरफ से भी कोई भी पेंडिंग रिक्वायरमेंट नज़र नहीं आती है। अब जो भी रिक्वायरमेंट है वो बैंक की तरफ से आपको देखने को मिलेगी और जितना जल्दी ये सारी चीज़ें भी अप्रूव हो जाएंगी उतनी जल्दी आप देखोगे तो यहाँ पे आपको मर्जर होते हुए नज़र आने वाला है। तो ये कहानी अभी तक की IDFC first bank की नज़र आती, जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन निकल के आ रही थी मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाने वाले हैं।
बना कर दिए हैं, लेकिन अब ये बहुत जल्दी आपको काफ़ी कम प्राइस पर देखने को मिलेगा क्योंकि शेयर में होने वाला है स्प्लिट और फर्दर स्प्लिट का मौका ही नहीं छोड़ा। फेस वैल्यू जो दस रुपये की है अभी वो डायरेक्ट एक की हो जाएगी, लगभग पच्चीस सौ रुपये पर शेयर आ जाएगा। तो इसमें डेफिनेटली रिटेल इन्वेस्टर्स अब एंट्री करने वाले हैं। पाँच जनवरी 2024 इसकी एक्स डेट निकल के आती है। आप मुझे बताइए नेस्ले में Investment करोगे या फिर नहीं स्प्लिट होने के बाद। अगला stock निकल के आता है कोचिन शिपयार्ड, तेरह सौ रुपये का शेयर है और इसमें भी आपको स्प्लिट देखने को मिल रहा है और स्प्लिट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है फेस वैल्यू 10 से हो जाएगी 5, यानी कि जो ओवरऑल 10 जनवरी को आपको माहौल चेंज होते हुए नजर आएगा कोचिन शिपयार्ड का। तो ये थी कहानी तीनों stock के बारे में मैंने आपको प्रॉपर तरीके से समझा दी। I hope आपको वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।